नमश्कार आप देख रहे हैं हर्यान न्यूज एक्सप्रेस और मैं हूँ आपके साथ दीशा आई ये रुख करते हैं इस वक्त की बड़ी ख़बर की ओर यमना नगर के साडोरा विधानसबा में मुख्यमंत्री नायब सिंसानी की विज़ संकल्प रैली से पहले ही किसानों ने विरोध के स्वर उठा दिये किसान जैसे ही मुख्यमंत्री नायब सिंग सैनी के रैली स्थल की तरफ बड़े तो परदर्शन कारी किसान और पुलिस के बीच जमकर धक्का मुक्की हुई पुलिस पदादिकारी किसानों को बस में बेठा कर ले जाना चाहती थी लेकिन किसान बस में बैठने के लिए तयार नहीं थे इस दोरान काफी देर तक हाई वोल्डेस ड्रामा चलता रहा लेकिन इससे पहले भी परदर्शन कारी किसानों और डियस्पी कमलजीत के बीच परदर्शन स्थल को लेकर तीखी बहस हुई मुख्यमंद्री नायव सिंग सैनी के साडोरा आगमन से पहले दो सड़का रोड पर किसान दरी बिचा कर बैठ गई पहले मुख्यमंद्री नायव सिंग सैनी और भाजपा सरकार के खिलाफ नारे बाजी की और जैसे ही परदर्शनकारी किसान रेलिस्थल की तरफ बढ़े तो पुलिस ने उन्हें चारों तरफ से घेर लिया पुलिस ने परदर्शनकारी किसानों को जबरन बस में बिठाने की कोशिश की काफी देर तक सड़क परधका मुक्की का सिलसिला चलता रहा इसके बाद करीब 50 किसानों को हिरासत में लेकर पुलिस रवाना हो गई यमना नगर से हमारे समाद दाता राजीव जोली की रिपोर्ट कि अधर हमें पुछ किसानों को हिराने की की मतर्ट बात करना चाहते हैं लेकिन बुक्या में किसान उसे मिलना रिचाता थी है, क्यूड गोलता है किसानों के बेटा कुटाता है और दो हजार चोड़ी में इनका सेवक्स का रइची है क्या जाओगे, पुड़े सेवर्शन का रूही पे पूरे निंदा करती है किसानों के अपने कुछ परिशू थे, किसानों समंधित इसलिए वो अपने अवरोज करने के लिए बैठे थे, जो अपने समझाया है कि आप ठीक है, आज ही हम प्रोग्राम में थी हम साब गाता बीच में इसको डिश्टर दो करें, अगर आप परोगे ता अपने कारवे कीज कुछ को मने समझा दिया, कुछ को मने पर डिटेन कर लिया